हलो एब्रिवन वेलकम टूदा यूट्यूब चैनल ओफ मार्स अकेडमी और इस सीरीज की नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है इस वाली सीरीज में हम कर रहे हैं रीजनिंग और मैथमेटिक्स के क्वेस्टन जिसमें मैं आपको बता रहा हूं कि आप किस तरह से बेस् इस दिरी के हम क्वेस्टन करने स्टार्ट करते हैं हर बार की तरह है को स्क्रीन पर दिखवा दूँगा और साथ ही इन को स्की जो Πीडिएएफ है वह मैं आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में उसका लिंक भी प्रवाइड करवा दूँगा तो चलिए पहला कुशन पड़ते और उन सब का वेट अलग-अलग है वह सब लोग अपने वेट कंपेर कर रहे हैं छे परसंस पीसे लेकर यू तक थीक है तो इस कोश्शंस का फोर्मेट किस तरह बना सकते हैं मैंने यहां पर छे स्पेस बना लिए ठीक है यहां पर हम रहें चलते लास्ट में अब हम क्या करते हैं जो हमारे पास Hints given है direct उनको हम पढ़ने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले उसने हो आर्स weight is less than only q's weight यानी कि आर का weight made April cue से कम है इसका मौनलब हम कह सकते हैं कि q सबसे it and or क का weight केवल Q से ही कम है यानि कि R second heaviest है तो हम यहां पर fix कर देंगे R को और यहां पर हो जाएगा Q क्योंकि उसने कहा था Rs weight is less than only Q केवल Q से कम है और किसी से भी कम नहीं है यानि कि इसका weight दूसरे नंबर का सबसे भारी होगा और Q का weight सबसे ज़्यादा भारी होगा next उसने कहा S is heavier than only two persons S केवल 2 person से भारी है केवल 2 एक और 2 person से भारी कौन है केवल 2 person से भारी है S तो S की position यह fix हो जाएगी next उसने कहा T is only heavier than U and lighter than S ठीक है T is only heavier than U T किस से हेवी है केवल यू से यानि कि T से हलका केवल एक ही person है यानि कि T यहां पर fix कर देंगे और उसके हलका केवल एक ही person है यू वह भी इसने question में कहा तो यू यहां पर fix हो जाएगा और जो हमारे पास last person बचा पी तो पी के लिए केवल एक ही जगह बची है पी को हम यहां पर fix कर देंगे तो यहां तक हमारा यह format में सारे के सारे हमारे person पूट हो गए और question लगबग सोल हो चुका है लेकिन उसने आगे थोड़ी जी और चीज़ दी इसका वेट उसने दिया है हमें 90 KG है कि इसका हमारे पास 90 KG है और तो यहां पर यह समझेने लगते हैं यह यह नहीं यह फिफ्ट लाइट एस्ट है क्योंकि है वेट हमारे पास यह है तो यह क्या कौन सा और यह फिफ्ट है वाली जो बात में ने बताई इसको थोड़ा दियान रखना क्योंकि यहां पर कनिफ्यूज जाते हैं बहुत सारे लोग इसका सिन के आंसर लगाते हैं उसने हमें पूछा वाट इस दा पॉसिबल वेट ओफ एस एसका पॉसिबल वेट कितना होगा एस से जो एकदम लाइट परसन है वह 50 kg का है और एस से जो जस्ट हैवी परसन है वह 90 kg का है तो एसका वेट 90 और 50 के बीच में लाई करेगा ठीक है तो सब्सक्राइब कौन सा हो जाएगा हमारा फॉर्थ क्योंकि उसमें कितना है 75 kg के बीच में लाई कर रहा है 75 इसलिए इसका रोजाएगा ऑप्शन नमबर फॉर 75 kg को उसने कहा हूँ इस थर्ड हैविस परसन ठीक है वही वाली बात है थर्ड हैविस परसन कौन सा होगा यह क् गलती से भी थर्ड हैविस यह मत समझे लेना यह कौन सा होगा यह थर्ड होगा क्योंकि यह है लाइट यह सब्सक्राइब हमारा क्या हो जाएगा पी यानि की ऑप्शन नमबर टू पी और कोशन नमबर थर्टीन में उसने कहा इस था हैविस परसन वेट इस फोर्टी केजि पुछाओगा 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 पी का गिविन था और क्यों का इसने समय हमें बता दिया तो आर का वेट कितना होगा 130 और 90 के बीच में उनसा भी ऑप्शन इंदो वैल्यूस के पीच में होगा वही हमारा क्या हो जाएगा आनस्वर सो ऑप्शन नमबर फिफ्थ मैं देख पा रहा हूँ उसका वेट कितना है 120 120 definitely 130 और 190 130 और 90 के बीच में लाई कर जाएगा तो इसका आंसवर हमारा हो जाएगा 120 यानिकी ऑप्शन नमबर 5 हुए तो next question हमारे पास coding decoding का question है और इसमें केवल हमारे पास 2 questions है हाला कि इसमें काफी सारी हमें directions दी हुए हैं तो इस तरह के questions को देखके घपराने की जरूरत नहीं होती क्यूंकि जितनी बड़ी directions question में given होती है वो केवल हमारे पास mental pressure बनाने के स्टार्ट करते हैं सब से मैं पढ़ पा रहा हूं आप भी पढ़िए तब तक तो इसमें उसने कहा है कि a group of digits followed by five combination of letter symbols number one two five options five options given obviously you have to find out which of the combinations correctly represent the group of digits based on the following coding system and conditions that follow and mark your answer तो मेरी समझ में क्या आया कि हमारे पास कुछ digits given है और उनके नीचे उनके codes given है यानि कि हमें कुछ digit given होगी और उन digits को हमें code करना है इन codes के according लेकिन हम ऐसे direct code नहीं करेंगे उसने हमें कुछ conditions दी है और हमारे पास कितनी conditions given है तीन सो मैं क्या करूंगा इन conditions को छोटा-छोटा करके यहां पर कर लूँगा ताकि question पढ़ने के बाद मुझे बार-बार conditions को रीड करना ना पड़े तो उसने क्या कहा हमें first condition में if the first digit is old and the last digit is even अगर first digit हो जाए और last digit हमारे पास हो जाए even ठीक है then the codes for the first and last digits are to be interchange यानि कि क्या हो जाएंगे हमारे पास इन दोनों के codes हो जाएंगे और लास्ट हुई even तो हम उन दोनों के codes क्या करते हैं कि आपस में interchange ठीक है second condition उसने दी first as well as last digit is old यानि कि first digit भी old और लास्ट digit भी old ठीक है तो उसने कहा both are coded by x यानि कि इन दोनों का code क्या हो जाएगा x ठीक है हमारे पास old even की condition हो गई ओड ओड की condition हो गई लास्ट में possibly हो सकता है या तो even even की condition की विन हो या फिर even old की condition की विन हो बिगवार पढ़ लेते हैं उसने हमें का if the first as well as last digit is even both are coded by star यानि की अगर दोनों की दोनों digits कैसी है even तो दोनों का code हो जाएगा हमारे पास star ठीक है तो हमें conditions बार-बार read ना करनी पड़े इसलिए हमने उनको short form में करके फटा-फट से read करके यहां पर इस तरह से note कर लिया ठीक है हम जितनी जल्दी familiar हो जाए इनको दिमाग में बढ़ा लें फिर बस हमें केवल देखके ही आंसर मार कर देना होता है अब कैसे मार करना होता है मैं आपको बताता हूं हम पढ़ते हैं question number 14 question number 14 में उसने हमें कहा 450326 अब देखिए यह आपको note करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इसको pen से note करेंगे एक्जाम में तो आप कहीं न कहीं उन हजारों बच्चों से पीछे हो जाएंगे जो बीना note करें केवल आँखों से देखके screen पे question को देखे उसको mark कर देंगे तो कैसे best approach में हम इसको solve करेंगे हम देखेंगे four or six first or last digit दोनों की दोनों digits कैसी है even यानि कि यह बात definite हो गई first or last का code क्या होगा star ठीक है अब हमें जैसे ही पता चला first or last का code होगा हमारे पास star तो आप question में देख पा रहे होंगे कि option number first second and fourth तो हमने ऐसे ही eliminate कर दिए क्योंकि उसमें last का code हमारे पास start given नहीं है ठीक है उसके बाद third और fifth बचा third और fifth में से हम देख पा रहे हैं जो second digit है four five zero three two six यह छे डिजिट से ना जो उसमें second digit है five उनके भी codes different given है तो हम थोड़ा सा और दिमाग लगा के यहां पर थोड़ा smart काम क अगर हम केवल second digit का code पता लगा लें तो हमारा वही answer हो जाएगा क्योंकि इसमें सारे कोड़ कैसे given है different first or last को छोड़के सो जैसे ही हमने question में देखा fifth का code क्या है हमारे पास given are so हम fifth का code लगाएंगे और और हमें देखते ही पता लग जाएगा कि option number third option number third गया हो जाएगा इसका answer ठीक किसी तरह हम next question पर अप्रोश करेंगे question number 15 उसने कहा three or eight first or last delete है three or eight यानि कि और और इविन यानि कि इन दोनों के code कैसे हो जाएंगे आपसे में इंटर्चेंज तो three अगर तो अगर three or eight का हम code देखें three का code हो जाएगा हमारे पास percent और eight का code हो जाएगा hash यानि कि codes होने चाहिए थे percent और hash लेकिन उसने condition में हमें क्या given क्या दिया है कि दोनों के दोनों आपस में interchange हो जाएगे यानि कि hash पहले आ जाएगा और हमारा percent चला जाएगा बाद में ठीक है तो इसमें अगर हम देखें हमारे पास कौन-कौन से options बच है आप question में देख पा रहे होंगे कि केवल first और fourth ही ऐसे option है जिसमें first digit का code है hash और last digit का code है percent ठीक है तो बाकी सारों को हमें देखने की भी जरूत नहीं है यही छोटी-छोटी बात होती है जो exam में हमारा time बचाती है आपको मालूम है banking exams में हमारे पास sectional timing भी होती है इसलिए हमें best approach इसलिए requirement होती है ताकि हम time बचा के अपना timely complete कर पाएं सो हमने देखा first और last digit का code तो सेम है उसके बाद हम second digit के code पर गई हमारे पास given है एल एल दोनों में और third digit का code given है टी और डॉलर यानि कि अगर हम third digit का code देख लें तो वही हमारा क्या हो जाएगा answer so third digit हमारे पास है one जिसका code हमें question में given है टी यानि कि हमारा option number one क्या हो जाएगा correct answer so friends उम्मीद करता हूँ आपको approach समझ में आई होगी अच्छी लगी होगी जिन जिन digits के code question में हमारे पास different करके given है अगर हम केवल उनके code देख लें तो केवल उनहीं का code देखके हम पता लग सकते हैं कि right answer क्या होगा इससे हमें क्या पता चलेगा कि हमें पूरा code को decode करने की ज़रूरत नहीं है और केवल आखों से देखके ही बिना pen उठाए हम उसको exam में attempt कर सकते हैं बहुत सारा time save करते हुए तो आईए अब चलते है next question पे next question हमारा syllogism का question है syllogism में एक ऐसा टोपिक है जो कि banking exams के experience काफी easy मानते हैं और actual में होता भी है ठीक है तो हम हमारे पास इसके 5 questions given है उससे पहले जो हमारे पास directions given है उनको बहुत ध्यान से जरूर पढ़ लेना चाहिए क्योंकि कई बार क्या होता है banking exams में कि हम question को सही करते हुए भी गलत करके आजाते हैं क्योंकि हम directions पर ध्यान नह conclusion to follow करता है हमारा answer option number 3 अगर हमारा answer either or condition में जाता है हमारा answer फोर अगर हमारा answer नीदर condition में जाता है यानि कि none और हमारा answer होगा option number 5 अगर बोथ follow करते हैं अगर आप beginner हो तो कम से कम इस conditions को नोट जरूर कर लेना चाहिए लेकिन अगर आपको practice करते होगे काफी time हो गया है तो आपका mind इस level पर develop हो जाएगा कि आप इनको एक बार पढ़ेंगे question में और यह आपके दिमाग में set हो जाएंगे ठीक है तो आपको फिर नोट करने की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी आपका और भी time बजेगा इसलिए इस बात से हमें क्या पता लगता है कि practice भी एक बहुत important factor होती है banking exams को एस करने के लिए जीत हासिल करने के लिए तो हम बिना time waste की अब next question पर चलते है question no.21 से लेके 25 तक हमें give in है तो मैं पहले note कर लेता हूँ so syllogism के question को solve करने का best तरीका होता है when diagram के द्वारा तो मैं भी आपको when diagram के द्वारा ही बनाने वाला हूँ उम्मेद करता हूँ आपको when diagram से बनाने तो आते होंगे अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं आपको यहां पर एक card प्रोवाइड कराऊंगा वीडियो में जिसमें मयंग सर ने समझाया हुआ हुआ है सभी concepts syllogism के एकदम basic से आप पहले वो वीडियो देखें उसके बाद य आर सी ओल बी आर सी एंड नो सी आर डी और कोई भी सी डी नहीं है ठीक है तो यह हमारा वेंड डाग्राम कंप्लीट हुआ और conclusions अगर हम पढ़ने स्टार्ट करें उसने हमें कहा सम ए आर नौट डी इस पोसिबिलिटी ठीक है सम ए आर नौट डी इस पोसिबिलिटी अगर आ यानि कि some part of a कभी भी क्या होगा डी नहीं होगा तो यह बात क्या होगा हमारी 100% करेक्ट सो अगर हम 100% करेक्ट बात में संभावना जोड़ेंगे पोसिबिलिटी जोड़ेंगे तो उस बात का कुछ मतलब तो रह नहीं जाएगा सो वो हमारा क्या हो जाएगा रोंग इसके समझ आई आपको यह बात अगर नहीं आई तो कमेंट सेक्शन में बताना मैं आपको नेक्ट वीडियो में फिर से एक्स्प्रेन करूंगा सेकेंड कॉंक्लूजन उसने हमें कहा ओर डी कैन नेवर बी बी कि सारे डी कभी भी बी नहीं हो सकते ठीक है क्योंकि हमेरे पास डिरेक्ट रिलेशन सी ओर डी में गिविन है कि पूरा सी डी नहीं हो सकता और डी सी नहीं हो सकता तो बी भी डी नहीं हो सकता और डी भी बी न जाएगा option number two only second photo फटाफट से आते हैं next question पर इस्टेटमेंट पड़ते हैं उसने हमें कहा all girls are beautiful all girls are beautiful फिर उसने कहा no girl is a boy no girl is a boy अब देखो यहां पर हम अपनी शोट फोर में नहीं लिख वाएंगे क्योंकि हमारे पास दो भी सेम होगे question में हमें confusion create हो सकता है तो हम क्या करेंगे beautiful को लखेंगे बी और बॉइज को लिख देंगे बी ओ ठीक है और लास स्टेटमेंट उसने कही all boy are man ठीक है यानि कि सारे के सारे boys क्या है मैं मैं देखो यहां पर भी आपको मैं बहुत इंपोर्टेंट बात बताना चाहता हूं वह क्या ठीक है अगर आप all boy are man का डाइग्राम इस तरह से बना देंगे यानि कि यह दोनों सर्कल सापस में टच करते हुए तो आपको confusion हो सकता है कि यह जो नो वाला स्टेटमेंट था यह boy के साथ था या फिर man के साथ तो क्या करें बोल boys are man का ना उसने तो boys को man के अंदर पूरा अच्छी तरह बनाए नहीं तो आपको confusion create हो जाएगा उससे हमें पता रहेगा कि यह जो नो वाला है यह girl और boy के बीच में है ना कि girl और man के बीच में एनिवेज फटा-फट अपने स्टेटमेंट पटते हैं और देखते हैं क्या आंसर निकल के आता है सम ब्यूटिफुल आर्म मैं फ़र्स उसने का सम ब्यूटिफुल आर्म मैं ब्यूटिफुल और मैं के बीच में हमारा कोई डिरेक्ट रिलेशन नहीं गिवि उसमें लेकिन हमारे पास हो सकता है तो हम इस पर लगा देंगे रैट यजुकि संभावना किसलिए है क्योंकि डिरेक्ट रिलेशन नहीं गिविन्हेए तो हमारा conclusion only second follow होएगा यानि कि option number two हमारा 20 second का भी answer हो जाएगा फटाफट से 23rd पर आते हैं उसने हमें का sum a r b all b r c no c is d by chance की बात है 23rd को देखते ही मुझे पता लगया 21st और 23rd का वेंड डाइग्राम से हैं तो बनाने की जरूत नहीं है इसी में देख लेते हैं और conclusion को read करते हैं सीधा उसने हमसे पुछा all d can be a can be का मतलब होता है possibility ठीक है all d can be a क्या सारे के सारी d a हो सकते हैं ठीक है तो हम क्या कह सकते हैं कि हाँ सारे के सारी d a हो सकते हैं क्योंकि d और a में इस बात के संभावना हो सकती है हैं बिलकुल हो सकती है तो यह क्या हो जाएगा और झूमतल रऎ उसकते हैं यह उसकते हैं तो यह आर भी की ओल भी आर चीजिज़ औल सी आर डी शब से आसान डिःग्राम यहीं होता है तो उसने सिर यह क्या कहा सम ढी आर सी है घैपनीटली डी के अंदर जब सी है तो कुछ दी दूशी होंगे ना और सेगें इसने ओल डी और सी यह सारे के सारे डी सी हो जाएंगे यह नहीं पाएगा ठीक है क्योंकि यह दो बाकी का बच्या झीका उसको लेके हम शोर नहीं कि यो सीका पार्ट होगा या नहीं ठीक है तो सेटिंडि नहीं फॉलू कर पाएगा कौनु सो Took होगा only first यानि कि हमारा option number one इसका correct answer होगा फटा-फट से आते हैं last question पे statements में उसने कहा all a are b all a are b and some a are not c and some a यानि कि a का some part is not c a का some part c नहीं है तो उसने हमें conclusion में क्या कहा some b r c क्या कुछ b c हो सकते हैं कोई relationship नहीं कि विन है तो क्या हो जाएगा हमारा रोंग second उसने हमसे कहा no b is c कोई भी b c नहीं है तो second conclusion भी हमारा क्या हो जाएगा रोंग फिक है लेकिन जैसे ही मैंने दोनों statements को एक साथ पढ़ा मुझे क्या पता चला some b r c and no b is c यह इन दोनों statements में हमारा subject or predicate b और c सेम है ठीक है दोनों की दोनों statements individually wrong है वो हमने पहले ही प्रूफ कर दिया ठीक है और हमारे पास एक statement कैसी है positive और second statement कैसी है negative some b r c and no b is c ठीक है अगर हम इनका Hindi meaning decifer करें तो उससे हमें क्या पता जलेगा या तो कुछ b c होंगे या फिर कोई भी b c नहीं होगा यानि कि हम इसको बात को कह सकते हैं यह वाली condition क्या कि दोनो statements individually रोंग होनी चाहिए some b r c रोंग था no b is c ठीक है next क्या था कि दोनो statements में subject or predicate same थी b and c b and c और जो last condition हमारी बची की statement थी positive some b r c और दूसरी थी negative no b is c ठीक है तो हमारे पास यह वाला case कौन सा बन जाता है इधर और का ठीक है तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा उप्शन नमबर 3 कि इधर first or second follow उम्मीद करता हूँ आपको explanation अच्छे लगी होगी अगर आपको फिर भी कुछ क्या से अप्रोच करना चाहिए एक्जाम में हर बार की तरह ताकि आप मैक्सिमम मांक्स कर सके मिनिमम टाइम में ठीक है तो अगर आप एक स्क्रेंट पर विजिबल हो जाएंगे जैसे हमने से लोग से कुशन में पढ़ा था इस में भी हमें डिरेक्शन एक बार पढ़ लेनी चाहिए ठीक है उसने हमें का first if only conclusion first is true second if only second is true third if either first or second is true fourth में neither और fifth में both ठीक है तो अब क्यूंकि condition हमारे पास same है तो इसको हम note नहीं करते exam में भी आप इसी तरह time बचाना p is greater than or equal to q less than or equal r comma लगा के दिया s is greater than t और comma लगा के दिया r is less than s और conclusion में उसने हमसे पूछा t और q में relationship ठीक है तो इन type के question को करने की best approach क्या होने चाहिए step 1 में आप पहले statement नहीं पढ़ेंगे सबसे पहले conclusion पढ़ेंगे ठीक है उसने हमें conclusion में दिया t is greater than q तो हमें relationship develop करना है t और q में उसके बाद हम जाएंगे statement पर और फिर देखेंगे हमें t से q के बीच में कैसे relationship लाना है तो मैं देख पा रहा हूं हमारे पास t से s में relationship given है s से r में और r से q में यानि कि हमें क्या root follow करने पड़ेगी t से s s से r और r से q ठीक है अब मैं कैसे questions को approach करता हूं मैंने देखा t is less than s और s is greater than r अब क्योंकि हमें t से q पर जाना था और t से s तक आने में ही हमारे science कैसे हो गए opposite यानि कि हम कोई भी conclusion definite नहीं बता बाएंगे तो हमारा first conclusion तो हो जाएगा wrong और हमारा जो second conclusion होगा p से s ठीक है पहले हमने conclusion पड़ा p से s पर जाना है तो p से s पर हम कैसे जाएंगे मैं question में देख पा रहा हूं p से r और r से s लेकिन p से r और r से s जाने में मैं मैंने देखा p और r के बीच में हमारे पास science कैसे आ गए opposite एक less than का और एक greater than और equal to का तो इसमें से भी हम कोई conclusion रो नहीं कर पाएंगे तो यह हमारा क्या हो जाएगा यह नीदर वाले किसे में चले जाएगा यानि कि हमारा option नमबर फूर्ट हो जाएगा correct answer लेकिन अगर आप एक beginner हैं तो इन questions को कैसे अप्रोच करें ठीक है जैसे कि मैंने बताया मैं तो किवल माइंड में पढ़की कर लेता हूं ती हमें जाना था कि तूमें टी से घॉए आरद आर मिस्कोन नोड ब्र्रिट करते हैं जैसे सना हो जाएगा साइन फिर अंगा ये लस दैन को चूशन में ठीक है, SAR क्या हो जाएगा, opposite यानि कि क्या हो जाएगा, greater than का, अब देखो, जैसे ही आपको दो opposite sign दीखे, तो यहीं से हम conclude कर देंगे, कि कोई भी direct relationship established नहीं हो सकता, तो इसलिए हमारा conclusion हो जाएगा, wrong, ठीक, इसी तरह हम देखते हैं, 17th question को, उसने हम से question में पूछा, R से A, R से C पर हम गए, तो हमारे पास किस चीज का sign आया, C से R given है, तो R से C opposite हो जाएगा, less than का given है, तो किस का हो जाएगा, greater than का, और फिर हम जाएगे C से A, C से A पर किसका बचा है, greater than और equal to का, क्योंकि A से C में less than equal, less than equal given है न, तो हम C से A पर जाएगे, तो वो उसका opposite हो गा, greater than equal, so R से A तक आने में हमारे पास ये दोनों signs आये, और इन दोनों sign का resultant sign क्या बनता है, हमारे पास greater than, और उसने हमें conclusion में R greater than A ही equal given था, यानि कि हमारे ये answer क्या हो जाएगा, correct, ठीक है, तो first conclusion हमारा हो जाएगा, right, and second conclusion में हमें जाना है, R से D पर, तो R से D पर कैसे जाएंगे, first conclusion की तरह, पहले R से C पर, फिर C से A पर, और फिर A से D पर, अब क्योंकि हमारे पास A or D question में given है, equal है, A equal D, तो R अगर greater than A है, तो definite सी बात है, R greater than D भी होगा, यही reasoning है, ठीक है, तो हमारा second conclusion भी right हो जाएगा, so इस answer हमारा क्या हो जाएगा, option number fifth, यानि कि both follow, ठी A से Q पर जाने के लिए, हम क्या करेंगे, हम जाएगे, A से C, ठीक है, और question को देखकर हमें पता लग गया है, कि A से Q के बीच में हमारे पास, कोई भी direct relation नहीं बन पाएगा, so first conclusion हमारा wrong हो जाएगा, जब हमारे पास कोई link ही नहीं की भी नहीं है, A से लिए के Q तक का, तो less than greater than, greater than, greater than equal, less than equal, या फिर equal कुछ भी हो सकता है, हम definite नहीं बना बता सकते हैं, इसलिए हमने wrong लगा दिया, और second conclusion उसने पूछा हम से, A से W, A से W, W भी question में given नहीं है, so इसका भी answer क्या हो जाएगा, wrong ही हो जाएगा, A से Q में हम direct relationship नहीं develop कर पाए, और W तो question में given नहीं था, तो यानि कि ये दोनों conclusion follow नहीं करेंगे, यानि कि हमारा option number 4th answer हो जाएगा, 19th मैं आपको homework में करने के लिए देता हूँ, इसका answer आप मुझे comment section में बताना, और जो question number 20th है, वो देखने में थोड़ा अलग सा लग रह 5 is in equal to 6 and 6 is in equal to 7, ठीक है, तो हमें relationship किसमें develop करना है, 4 और 6 में, 4 और 6 में हमारे पास given है, 4 is equals to 5 and 5 is unequal to 6, तो क्या हम 4 और 6 में कोई direct relationship बता पाएंगे, नहीं बता पाएंगे, क्योंकि in equal to का sign आ गया, और in equal to का मतलब greater than या फिर less than कुछ भी हो सकता है, तो हमारा first conclusion follow नहीं कर conclusion होगा, 5 is less than 6, वो भी, follow नहीं करेगा, क्योंकि 5 less than 6 हो सकता है, हो सकता है, लेकिन definite नहीं है, तो second conclusion हमारा क्या हो जाएगा, wrong, but इसमें जो अच्छी बात है question में, वो गया है, हमारे पास question में given है, 4 और 5 equal है, यानि कि question 20 के जो conclusion first or second है, उनमें जो subject or predicate है, वो सेम हो गए, अब क्योंकि subject or predicate सेम हो गए, क्योंकि 4 equal 5 given है, तो first conclusion में हम 5 greater than 6 लिख सकते हैं, और second में हम 4 less than 6 लिख सकते हैं, ठीक है, तो इसका answer हमारा किसमें चला जाएगा, either or option में, क्योंकि हमारे पास 5 किसके unequal given है, 6 के, तो less than भी हो सकता है, greater than भी हो सकता है, ठीक है, यह काफी अच second, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, आपको इन सभी questions की explanation समझ में आई होगी, अगर नहीं आई है, तो please comment section में बताना, मैं और जादा improvement करके आपको समझाने की कोशिश करूँगा, इसके अलावा दोस्तों जो मेरा personal channel है, उसका link में ने description box में given किया हुआ है, जिस पे मैं का channel को share जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ, अपने जो friend circle में aspirants है, and thank you so much for watching this video, मिलते हैं इस series की next video में, जिसमें हम एक और category based puzzle solve करने वाले हैं, thank you so much.